नमस्कार दोस्तों, राकेश रेजा ट्रेडिंग सिस्टम तथा growth factor capital services LLP की तरफ से मैं राकेश रेजा आपका फिर स्वागत करता हूँ IPO Review में। इस IPO Review में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ latent view का IPO। इसके पहले कि हम आगे बढ़े, मैं डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि मैं सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट या investment एडवाइज़र नहीं हूँ। यहाँ जो भी मैं राय देता हूँ वो मेरा अपना नॉलेज के बेस पे है, जो और वो नॉलेज जो कि पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है उसकी मैं स्टडी करता हूँ और उसके हिसाब से मैं अपना यहाँ राय देता हूँ। लेकिन ये एजुकेशनल पर्पज़ से है। इस इंफॉर्मेशन को यूज़ करने से पहले मैं आपसे वो रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने एडवाइज़र से या investment एडवाइज़र से आप सलाह ज़रूर लें और उसके बाद में ही आप अपना डिसीजन लें, क्योंकि मार्केट में investment ये अपने आप में एक रिस्क होती है और उस रिस्क के लिए आप अपने खुद जिम्मेदार होंगे। कोई भी नुकसान या नफ़ा आपको जो होता है उसके लिए मैं किसी भी तरह से जिम्मेदार नहीं हूँ। तो आगे बढ़ते हैं, latent view के बारे में बात करते हैं। latent view एक अलग टाइप की कंपनी है। ये आपको कंपनियों को हेल्प करती है डेटा और बिजनेस एनालिटिक्स के साथ में। ये अपने आप में लीडर है इस कंपनी में। इनके पास में जो इनके इनकी जो एक्सपर्टाइज है वो digital solution accelerator, big data capabilities, social media predictive analytics and analytics tool, ये सारी इंफॉर्मेशन जनरली यूज़ होती है मार्केटिंग के लिए। आपका जो भी कोई प्रोडक्ट है उसका जो मार्केट में रिसर्च होती है, पहले उस रिसर्च में ये इंफॉर्मेशन काफ़ी काम में आती है ताकि कंपनी अपने प्रोडक्ट्स के बारे में, सर्विसेज के बारे में अपना <clears throat> business plan बनाते हैं। तो ये एक बहुत ही इसेंशियल सर्विस है आज के तारीख में और सब कुछ डेटा पे ही डिपेंड करता है। And these are the leader in data analytics. Customers हैं वो फॉर्चून 500 कंपनीज हैं और बड़े-बड़े कंपनीज इनके कस्टमर्स हैं। इनका अपना इनोवेटिव, इन, इनका अपना फोकस जो है वो इनोवेशंस और आर एन डी पे है। इनका जो फाइनेंशियल या स्केलेबल एंड मतलब जो फाइनेंशियल प्रोफाइल जो है इसमें लिमिटेशंस नहीं है, काफ़ी अट्रैक्टिव है और लिमिटलेस है। ये इनकी ग्रोथ की कोई लिमिटेशन नहीं है। और इनका जो खास बात है कि स्ट्रॉन्ग और एक्सपीरियंस लीडरशिप टीम, सारे जो प्रमोटर्स हैं वो वेल एजुकेटेड हैं, आई I T I I am से एजुकेटेड हैं और इनका अपना एक्सपीरियंस भी काफ़ी मायने रखता है। तो इन सब चीज़ों को देखते हैं तो ये एक बढ़िया और यूनिक कंपनी है, एक थोड़ी छोटी कंपनी है और इसलिए इसमें ग्रोथ के बहुत चांस है। अगर इसके फाइनेंशियल्स पे हम लोग ध्यान दें तो इसका जो रिवेन्यू है, हम लोग साल साल दर साल अगर देखेंगे तो रिवेन्यू में मतलब ग्रोथ है या स्टेबल है। एक्सपेंसेस पे इन लोगों ने काफ़ी कंट्रोल किया हुआ है और जो प्रॉफिट है ये प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है और अच्छा खासा प्रॉफिट है। इनका जो मार्जिन है, इनकी बहुत अच्छे मार्जिन पे इनके प्रॉफिट आ रहे हैं और इसी वजह से अगर इन लोग इनकी एसेट क्लास देखें तो एसेट में इनकी काफ़ी ग्रोथ है। तीन तीन साल में या हम लोग दो साल में कहेंगे तो 324 करोड़ से ये 519 करोड़ तक इनकी एसेट बढ़ती हुई हमको दिख रही है। तो मार्जिन अगर इनके देखेंगे तो बड़ी बड़ी कंपनी के मार्जिन पे ये के हिसाब से इनका काम चल रहा है। तो ये कंपनी बहुत ही अच्छी है। ये ओपन हो रहा है इनफैक्ट आज और ट्वेल्थ नवंबर को ये बंद हो जाएगा। 600 करोड़ का ये IPO है। 474 करोड़ ये एक्चुअली फ्रेश है, मतलब ये जो 474 करोड़ पैसा आने वाला है, this will be basically utilize for growth या इनके जो भी एक्सपांशन है, ग्रोथ है, उसके लिए ये पैसा यूज होने वाला है। और सिर्फ 126 करोड़ ही है जो ऑफर फॉर सेल है। तो ये एक सबसे बढ़िया बात है। अगर हम लोग देखेंगे कि बहुत सारी आज जो कंपनियां आ रही है मार्केट में, वो मेजर पार्ट उनका ऑफर फॉर सेल में जाता है कि जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स है वो अपना बेच बेच के उसमें से अपनी स्टेक कम करते हैं और मेजर जो चंक जो IPO का होता है वो शेयर प्रमोटर्स के जेब में जा रहा है। यहाँ उसका उल्टा हो रहा है, यहाँ ये कंपनी के अकाउंट में आ रहा है और ये उसको यूज़ करने वाले हैं अपने ग्रोथ और एक्सपांशन के लिए। इसका प्राइस बैंड जो है वो 190 टू 197 है और 10% रिटेल का कोटा है, मतलब 600 करोड़ में से या फोर ये सिर्फ सिक्सटी सिक्सटी करोड़ ही है जो रिटेल के लिए अलॉटेड है। So what is my view? Company has a strong management, strong financial, strong client base. तो ऐसी कंपनी में हर किसी को इन्वेस्ट तो करना ही चाहिए। तो मेरा ओपिनियन ये है कि हर कोई इसमें ज़रूर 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 अप्लाई करे, लिस्टिंग गेन के लिए भी करे और लॉन्ग टर्म के लिए भी करे, और दोनों तरफ से आपको पैसे मिलने की बहुत उम्मीद है।
तो दोस्तों I hope कि आप लोग को आ, जो भी यहाँ मैंने ओपिनियन या इसका व्यू रखा है आप लोगों को पसंद आया होगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करना ना भूलें, इसको शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।